नमस्कार, आप देख रहे हैं समाचार इंडिया। मैं हूं आपके साथ आकांक्षा बिष्ट। जम्मू कश्मीर के पुलवामा में सीआरपीएफ पर हुए आतंकी हमले में जिस तीव्र क्षमता का मिलिट्री ग्रेड विस्फोटक यानी आरडीएक्स मिला था, फॉरेंसिक एक्सपर्ट्स ने खुलासा किया है कि वो आरडीएक्स डिफेंस फोर्सेस से ही मिलता है, यानी कि आतंकवादियों को इतना ताकतवर आरडीएक्स पाकिस्तान डिफेंस फोर्सेस की ओर से दिया गया था। खुफिया सूत्रों के मुताबिक भारतीय सेना के पास उपलब्ध प्रति ग्राम आरडीएक्स निगरानी में रहता है, लेकिन पाकिस्तानी मिलिट्री आतंकी समूहों को विस्फोट सप्लाई करने की वजह से भी जानी जाती है। खुलासा ये भी किया गया है कि जैश ए मोहम्मद के आतंकवादियों ने पिट्ठू बैग से आरडीएक्स को भारत में पहुंचाया और मारुति इको वैन का इस्तेमाल उस आरडीएक्स को रखने के लिए किया गया। एक विशेषज्ञ ने टाइम्स ऑफ इंडिया को बताया कि फाइनल रिपोर्ट आने में समय लग सकता है, लेकिन ऐसा लग रहा है कि इस तैयार करने के लिए एक से ज्यादा प्रतिष्ठित बम बनाने वाले भारत आए थे और इसमें ट्रिगर स्विच, डेटोनेटर और पावर फ्यूज जैसी चीजें हमले से कुछ वक्त पहले ही लगाई गई थी। हमले के दौरान बारिश होने की वजह से कई सबूत मिट चुके थे और अब बस फाइनल फोरेंसिक रिपोर्ट का इंतजार किया जा रहा है। एक बार सीनियर एक्सपर्ट ने इस बात का दावा किया है कि इस हमले में 50 से 70 किलोग्राम आरडीएक्स का इस्तेमाल किया गया ताकि 100 से 300 किलोग्राम क्षमता वाली चीज को बुरी तरीके से नष्ट किया जा सके। जांच में इस बात का भी खुलासा हुआ है कि इस हमले को अंजाम देने के लिए छह आतंकी भारत में घुसे थे और उन्होंने हमले की पूरी साजिश रची थी। हमले को अंजाम देने के लिए जिस गाड़ी का इस्तेमाल किया गया उसका चेचिस नंबर भी मिटाने की कोशिश की गई। जांच में पता चला कि आतंकियों के पास अभी भी 20 किलो के करीब आरडीएक्स मौजूद है, जिसके वो कभी भी हमले में इस्तेमाल कर सकते हैं। देश प्रदेश की तमाम खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ समाचार इंडिया पर, खबर से लेकर असर तक।